दोस्तों अगर आप भी अपने बच्चे को आवला खिलाते हैं या उनके आREAM में इसे शामिल करने की सोच रहे हैं तो पहले ये जान लीजी कि बच्चे के लिए आवला खाना कितना सुरक्षित होता है और किस तरह से आप अपने बच्चे को आवला खिलाना शुरू कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं नमबर एक आवला खाना चाहिए या नहीं दोस्तो सरदी के मोसम में आवला खूब खाया जाता है और इस मोसम में आप अपने बच्चे को भी ये खिला सकते हैं आवला बच्चे को इंफेक्शन से बचा आ सकता है और उनकी इम्म्यूनिटी को बढ़ायता है हेल्थ एक्सपर्ट्स के मताबिक बिमारी दूर करने के लिए अपने बच्चे को रोजाना आवले का सेवन जरूर कराएं दोस्तों आवला पेट साफ करने का काम करता है इससे बच्चों को कब्ज नहीं होता है इसके साथ ही आवले में एंटी बैक्टीरियल गुण भी होते हैं जो इम्म्यूनिटी को बढ़ाते हैं नेच्रल सेंटर हेल्थ एक्सपर्स के मताबिक एक अध्यन में बताया गया है कि आवले में एंटी ऑक्सिटेंट और कई ऐसे गुण पाये जाते हैं जो बच्चे के खून में आईरेन को बढ़ाने में मदद करते हैं बच्चों गो रोज आवला खिलाएं आवला एनीमिया से भी बचाने का काम करता है ये दिमाग की कोशिकाओं को पॉश्चन देता है और याददाश को तेज करता है अगर आपको भी शिकायत है कि आपका बच्चा बहुत कम खाता है तो ये भूग को भी बढ़ाता है इसलिए आप इसका सेवनों ने जरूर कराएं दोस्तो सर्दी के मुसम में बच्चों को आवला जरूर खिलाना चाहिए आप बच्चे को आवले की चटनी, रायता या शर्बत बना कर भी बच्चे को दे सकते हैं इससे भी बच्चे को आवले से मिलने वाले पौशतत्व मिल जाएंगे आज से ही अपने बच्चे की डाइट में आवले को शामिल करना शुरू कर दीजे तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ, मेरी ये चानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूले फिर मिलूँगी एक नियो वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक एर अन बाबाई